अंबानी अडानी मुर्दाबाद।
केंद्र सरकार के कृषि कानूनों के खिलाफ Delhi border पर किसान आंदोलन सत्ताईसवें दिन भी जारी है। कड़ाके की ठंड के बावजूद आंदोलनकारी किसान प्रदर्शन स्थल पर जमे हैं। देश भर में आंदोलन का विस्तार हो रहा है और तमाम राज्यों से किसानों के जत्थे Delhi आ रहे हैं। Mumbai में आज किसानों ने Ambani corporate complex घेरने का ऐलान किया है। Delhi border पर किसानों की भूख हड़ताल का आज दूसरा दिन है। आज भी 11 किसान भूख हड़ताल पर बैठे हैं। इस बीच सिंघू बॉर्डर के धरने में शामिल एक बुजुर्ग किसान ने जहर खाकर आत्महत्या करने की कोशिश की है। पैंसठ साल के किसान का नाम निरंजन सिंह है और वह पंजाब के तरनतारन के रहने वाले हैं। सोमवार की शाम निरंजन सिंह ने जहर खाया और थोड़ी ही देर बाद उनकी तबीयत खराब होनी शुरू हो गई। इसके बाद उन्हें आनन फानन में रोहतक पीजीआई में भर्ती कराया गया। निरंजन सिंह ने जहर खाने से पहले एक नोट भी लिखा है, जिसकी पुष्टि पुलिस ने की है। परिजनों ने बताया कि निरंजन सिंह को प्रदर्शन कर रहे किसानों का कष्ट बर्दाश्त नहीं हुआ। वह काफी दिनों से इस आंदोलन में शामिल है और सरकार द्वारा किसानों की अनदेखी के चलते उन्होंने ऐसा कदम उठाया। वहीं पुलिस का कहना है कि निरंजन सिंह फिलहाल खतरे से बाहर है और उनका इलाज जारी है। पिछले हफ्ते बाबा संतराम सिंह ने भी आत्महत्या की थी। किसानों के आंदोलन पर सरकार के रवैये से नाराजगी के चलते उन्होंने गोली मारकर आत्महत्या कर ली थी। किसानों के आंदोलन में अब तक कम से कम 22 किसानों की जान जा चुकी है। मंगलवार सुबह गाजीपुर बॉर्डर पर प्रदर्शन कर रहे भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत ने कहा कि किसानों को कृषि मंत्री से अभी तक बैठक का कोई निमंत्रण नहीं मिला है। किसानों ने निर्णय लिया है कि जब तक सरकार कृषि कानूनों को वापस नहीं ले लेती, तब तक वे वापस नहीं जाएंगे। सभी मुद्दों को हल करने में एक महीने से अधिक समय लगेगा। महाराष्ट्र के विभिन्न संगठन तीन कृषि कानूनों के खिलाफ Delhi की सीमाओं पर प्रदर्शन कर रहे किसानों के प्रति एकजुटता दिखाने के लिए Mumbai में Ambani कॉरपोरेट हाउस के बाहर मार्च करने का ऐलान किया है। किसान संगठन बांद्रा ई कलेक्टर ऑफिस पर इकट्ठे होंगे और फिर बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स स्थित Ambani corporate complex तक मार्च करेंगे। वहीं पूर्व सांसद राजू शेट्टी के नेतृत्व वाली स्वाभिमानी शेतकारी संघटना के अलावा प्रहार संगठना, farmers and peasant party और लोक संघर्ष मोर्चा भी प्रदर्शन में हिस्सा लेंगे। अंकुश चौबे की रिपोर्ट, गो न्यूज़।